नमस्कार साथियों, स्वागत है आपके अपने YouTube channel JL Jharkhand lives में। दोस्तों, हम लोग यहाँ पर आज Practice Set नंबर थ्री यहाँ पर देखने वाले हैं JPSC Prelims की, और PAPER 2 की हम लोग यहाँ पर देख रहे हैं। पेपर वन की भी जो है हम लोग यहाँ पर Practice Set आने वाले दिनों में देखेंगे। तो दोस्तों, अगर आप JL-JHARKHAND LIVES channel में अगर नए हैं तो सबसे पहले चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही जो बेल आइकन बना हुआ है उसको प्रेस कर लीजिए ताकि आगे का जो भी अपडेट्स आएगा, वीडियो आएगी, नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको यहाँ पर मिल जाया करेगी। तो दोस्तों, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए और ये जो, अ, यहाँ पर Practice Set हम लोग कर रहे हैं ये आपको हमारे ऑफिशियल ऐप में प्रैक्टिस करने के लिए बिल्कुल मुफ्त में वहाँ पर मिल जाएगा। तो आप वहाँ पर ऐप हमारा डाउनलोड कर लीजिए, गूगल प्ले स्टोर पर अवेलेबल है। आप वहाँ पर, अ, डिस्क्रिप्शन में आप जाइए और वहाँ पर आपको लिंक मिल जाएगा, आप वहाँ पर क्लिक कर हमारा ऐप डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए हम लोग यहाँ पर दोस्तों आज Practice Set नंबर थ्री का पहला यहाँ पर क्वेश्चन देखते हैं। तो पहला प्रश्न है यहाँ पर, हॉकी में अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर आयोजित लीग मैच में किस शहर में होते रहे हैं? ठीक है, हॉकी में अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर आयोजित लीग मैच किस शहर में होते रहे हैं? ये झारखंड की बात हम लोग यहाँ पर कर रहे हैं। तो इसका सही आंसर जो होगा यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी इज बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, रांची में। कहाँ पर? हॉकी में अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर आयोजित लीग मैच किस शहर में होती रही है? तो रांची में होती रही है। किस, अ, स्टेडियम में? तो एस्ट्रोटर्फ स्टेडियम है, अ, रांची में स्थित है, मोराबादी में ये स्थित है और यहीं पर अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर, अ, आयोजित लीग मैच जो है आयोजित किए जाते हैं। चलिए अगले प्रश्न की ओर चलते हैं और अगला प्रश्न है यहाँ पर, झारखंड के दो हज़ार बाईस तक गेहूं की पैदावार कितने टन प्रति हेक्टेयर पहुंचाने का लक्ष्य रखा गया है? ठीक है, वर्ष दो हज़ार बाईस तक गेहूं की पैदावार राज्य में, अ, कितने टन प्रति हेक्टेयर पहुंचाने का लक्ष्य रखा गया है? तो इसका सही आंसर जो होगा यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए इज बिल्कुल सही आंसर रहेगा। प्रति हेक्टेयर की हम लोग यहाँ पर बात कर रहे हैं तो प्र-, प्रति हेक्टेयर जो यहाँ पर लक्ष्य रखा गया है उत्पादन का वो दो टन रखा गया है। ठीक है, दो टन रखा गया है वर्ष दो हज़ार बाईस तक। तो ऑप्शन नंबर ए इज बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है यहाँ पर, राज्य का पहला समावेशी न्याय सदन कहाँ खोला गया है? ठीक है, राज्य का पहला समावेशी न्याय सदन कहाँ खोला गया है? तो इसका सही आंसर जो होगा यहाँ पर ऑप्शन नंबर डी इज बिल्कुल सही आंसर रहेगा, बड़ाम। ठीक है, जराटोली जो कि नामकुम रांची में स्थित है, यहाँ पर, अ, राज्य का पहला समावेशी न्याय सदन खोला गया है। तो ऑप्शन नंबर डी इज बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पर जो है वो जराटोली कहाँ पर है? ये रांची में स्थित है और नामकुम में ये, अ, यहाँ पर जो है वो स्थित है। अगला प्रश्न है यहाँ पर, जीएसटी बिल को झारखंड विधानसभा से पारित कर राज्य और भारत में कौन सा स्थान प्राप्त किया है? तो जीएसटी बिल पारित करने वाला झारखंड राज्य है वो देश भर में कितने नंबर का राज्य रहा है, बना है? तो इसका सही आंसर जो होगा यहाँ पर ऑप्शन नंबर सी इज बिल्कुल सही आंसर रहेगा, तीसरा बना है। ठीक है, तीसरे नंबर का राज्य है झारखंड राज्य जीएसटी बिल पारित करने में झारखंड विधानसभा से। तो ऑप्शन नंबर सी इज बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, चलिए अगले प्रश्न की ओर चलते हैं और अगला प्रश्न है यहाँ पर, कुछ महीनों पूर्व बलमदीना एक्का सुर्खियों में रही क्यों? ठीक है, कुछ महीने पूर्व बलमदीना एक्का सुर्खियों में रही है, ये क्यों सुर्खियों में रही है, ये पूछा जा रहा है यहाँ पर। तो इसका सही आंसर जो होगा यहाँ पर ऑप्शन नंबर सी इज बिल्कुल सही आंसर रहेगा, पवित्र मिट्टी विवाद में। ठीक है, किस विवाद में? पवित्र मिट्टी विवाद में बलमदीना एक्का सुर्खियों में हाल ही में रही है। तो ऑप्शन नंबर सी इज बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। चलिए अगले प्रश्न की ओर चलते हैं और अगला प्रश्न है यहाँ पर, नक्सली गतिविधियों में शामिल आशीष यादव पालकोट नामक स्थान पर मारा गया, वह इनमें से किससे संबंधित था? निम्नलिखित में से किससे संबंधित था आशीष यादव? ठीक है, जो कि पालकोट नामक स्थान पर, जो कि गुमला में है। ठीक है, पालकोट जो है वो गुमला में है, तो पालकोट स्थान नामक स्थान पर मारा गया है, वह किस संगठन से संबंधित था? तो इसका सही आंसर जो होगा यहाँ पर ऑप्शन नंबर सी इज बिल्कुल सही आंसर रहेगा, एमसीसी से। ठीक है, एमसीसी से संबंधित था आशीष यादव, जो कि पालकोट नामक स्थान पर मारा गया है। तो ऑप्शन नंबर सी इज बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। चलिए अगले प्रश्न की ओर चलते हैं और अगला प्रश्न यहाँ पर, खेल महाकुंभ का प्रारंभ झारखंड में कब से किया गया था? ठीक है, प्रश्न पूछा जा रहा है यहाँ पर, खेल महाकुंभ का प्रारंभ झारखंड में कब से किया गया था? तो इसका सही आंसर जो होगा यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी इज बिल्कुल सही आंसर रहेगा, खेल महाकुंभ का प्रारंभ झारखंड में वर्ष 2016 से किया गया था। कब से किया गया था? वर्ष 2016 से खेल महाकुंभ का प्रारंभ झारखंड में किया गया था, ये आप याद रखिएगा। तो ऑप्शन नंबर बी इज बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। चलिए अगले प्रश्न की ओर चलते हैं और अगला प्रश्न है यहाँ पर, अगला प्रश्न है यहाँ पर, स्त्री पुरुष संबंधों के साथ साथ प्राकृतिक उपादानों का चित्रण किस झारखंडी लोक कला में होता है? निम्नलिखित में से किस लोक कला में स्त्री पुरुष संबंधों के साथ साथ प्राकृतिक उपादानों का चित्रण किया जाता है, लोक कला में उपयोग किया जाता है झारखंडी लोक कला में? तो इसका सही आंसर जो होगा यहाँ पर ऑप्शन नंबर सी इज बिल्कुल सही आंसर रहेगा, कोहबर लोक कला है, जिसमें कि स्त्री पुरुष संबंधों के साथ साथ प्राकृतिक उपादानों का चित्रण जो है वो कोहबर लोक कला में किया जाता है। तो ऑप्शन नंबर सी इज बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। इस कला में जो है यहाँ पर, इस कला में दीवारों पर कतई लाल, सफ़ेद और काले रंगों की आकृतियाँ बनाई जाती हैं। ठीक है, लाल, सफ़ेद और काले रंगों से आकृतियाँ बनाई जाती है दीवारों में। ठीक है, कोहबर कला में। चलिए अगले प्रश्न की ओर चलते हैं और अगला प्रश्न है यहाँ पर, दीपक प्रकाश किस पार्टी के राज्य अध्यक्ष बनाए गए हैं? ठीक है, दीपक प्रकाश किस पार्टी के राज्य अध्यक्ष बनाए गए हैं? तो ये राजनीतिक दल से संबंधित प्रश्न है यहाँ पर। तो दीपक प्रकाश किस दल से संबंध रखते हैं? तो ये रखते हैं बीजेपी से। ठीक है, किससे? बीजेपी से ये संबंध रखते हैं। तो ऑप्शन नंबर बी इज बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है यहाँ पर, निम्नलिखित में से निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है? तो यहाँ पर नाम दिया गया है कुछ और उनके कुछ प्रोफेशन यहाँ पर दिए गए हैं उनसे संबंधित। तो यहाँ पर प्रश्न में पूछा जा रहा है कि इनमें से कौन सा युग्म है जो सुमेलित नहीं है, यानी कि सही नहीं है। तो इसका सही आंसर जो होगा यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी इज बिल्कुल सही आंसर रहेगा, अनुष्का कर्माकर। ठीक है, अनुष्का कर्माकर जो है वो मुक्केबाज से संबंधित नहीं है, ये यहाँ पर गलत दिया गया है। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर बी इज बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, अब यहाँ पर आपको याद रखना है कि अनुष्का कर्माकर जो है वो किस खेल से संबंध रखती है, तो ये जो रखती है वो तीरंदाजी से रखती है। किससे? तीरंदाजी से ये संबंध रखती है, ये याद रखिएगा। चलिए अगले प्रश्न की ओर चलते हैं और अगला प्रश्न है यहाँ पर, पिछले जनगणना के अनुसार राज्य में प्रति वर्ग किलोमीटर जनसंख्या घनत्व क्या है? वर्ष 2011 के अनुसार, आंकड़े के अनुसार यहाँ पर पूछा जा रहा है। यहाँ पर पिछली जनगणना जो हुई थी वो वर्ष 2011 में ही हुई थी, तो राज्य में प्रति वर्ग किलोमीटर जनसंख्या घनत्व क्या है? तो इसका सही आंसर जो होगा यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी इज बिल्कुल सही आंसर रहेगा 414। ठीक है, एक किलोमीटर में 414 लोग निवास करते हैं झारखंड राज्य में, इसी को हम लोग यहाँ पर बोलते हैं प्रति वर्ग किलोमीटर जनसंख्या घनत्व। तो ऑप्शन नंबर बी इज बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, जनसंख्या घनत्व की दृष्टि से भारत में इस राज्य का जो है वो झारखंड राज्य का कितने नंबर स्थान है, तो चौदहवां नंबर स्थान है। ठीक है, जनसंख्या घनत्व की दृष्टि से भारत में झारखंड का कितना स्थान है, चौदहवां स्थान है, ये भी आप यहाँ पर याद रखिएगा। और प्रति वर्ग जो यहाँ पर घनत्व है किलोमीटर, प्रति वर्ग किलोमीटर जो यहाँ पर घनत्व है झारखंड राज्य में वो चार सौ चौदह है। ठीक है, ऑप्शन नंबर बी इज बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है यहाँ पर, सोरेन मुंडा, सोरेन मुंडा किस क्रांतिकारी का पुत्र था जिसने ब्रिटिश हुकूमत से लड़ा? ठीक है, सोरेन मुंडा किस क्रांतिकारी का पुत्र था जिसने ब्रिटिश हुकूमत से लड़ा? तो इसका सही आंसर जो होगा यहाँ पर ऑप्शन नंबर डी इज बिल्कुल सही आंसर रहेगा, गया मुंडा। ठीक है, आप सभी नाम से परिचित हैं गया मुंडा से, तो वे सोरेन मुंडा जो थे वो गया मुंडा के पुत्र थे और इन्होंने ही ब्रिटिश हुकूमत से लड़ा था। तो ऑप्शन नंबर डी इज बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। सो यहाँ पर देख लीजिए, सोरेन जो मुंडा थे यहाँ पर वो गया मुंडा का पुत्र था जिसने ब्रिटिश हुकूमत से लड़ा था और गया मुंडा और उसके पुत्र सोरेन मुंडा को 22 अक्टूबर 1901 को फांसी दी गई थी। ठीक है, कब दी गई थी? गया मुंडा को और उसके पुत्र को जो है वो फांसी दी गई थी 22 अक्टूबर 1901 को। ठीक है, 22 अक्टूबर 1901 को उन्हें फांसी दी गई थी। चलिए अगले प्रश्न की ओर चलते हैं और अगला प्रश्न है यहाँ पर, राज्य में कनाडा डैम, ठीक है, राज्य में कनाडा डैम किस नदी पर बनी है जो एक समय चर्चित थी? ठीक है, कनाडा डैम जो है वो किस नदी पर बनी हुई है, ये प्रश्न आपसे यहाँ पर पूछा जा रहा है। तो इसका सही आंसर जो होगा यहाँ पर ऑप्शन नंबर सी इज बिल्कुल सही आंसर रहेगा, मयूराक्षी नदी पर। कहाँ पर? मयूराक्षी नदी पर जो है यहाँ पर कनाडा डैम बना हुआ है। ठीक है, याद रखिएगा यहाँ पर जो, और ये भी याद रखिए यहाँ पर कि कनाडा डैम जो है वो किस जिले में स्थित है, तो ये दुमका जिले में, ठीक है, दुमका जिले में जो है वो स्थित है कनाडा डैम और ये जो बना हुआ है वो मयूराक्षी नदी पर बना हुआ है। ठीक है, कनाडा डैम जो है वो मयूराक्षी नदी के तट पर निर्माण किया गया है और इसका जो निर्माण कराया गया था वो कनाडा सरकार की सहायता से किया गया था, इसलिए इसका नाम जो है वो कनाडा डैम रखा गया है। ठीक है, कनाडा सरकार की मदद से इस डैम का निर्माण किया गया था, इसलिए इसका नाम जो पड़ा है वो कनाडा डैम है। तो ये सारी बातें, महत्वपूर्ण बातें आप यहाँ पर याद रखिएगा। चलिए अगले प्रश्न की ओर चलते हैं और अगला प्रश्न यहाँ पर, खेती करने के लिए जोतकर एवं रैयत, ठीक है, जमींदार के बीच तय शुदा रकम निर्धारित की जाती है, यह क्या कहलाती है? ठीक है, खेती करने के लिए जोतकार एवं रैयत जो कि जमींदार होते हैं उनके बीच सुदा रकम निर्धारित की जाती है, तो यह क्या कहलाती है? तो इसका सही आंसर जो होगा यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए इज बिल्कुल सही आंसर रहेगा, साइका कहलाता है। क्या कहलाता है? साइका कहलाता है। चलिए अगले प्रश्न की ओर चलते हैं और अगला प्रश्न है यहाँ पर, किसान अपनी जमीन को कितने समय तक के लिए भुगत बंधा में दे सकता है? ठीक है, यहाँ पर प्रश्न पूछा जा रहा है आपसे, किसान अपनी जमीन को कितनी समय तक के लिए, कितने समय तक के लिए भुगत बंधा में दे सकता है? तो इसका सही आंसर जो होगा यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी इज बिल्कुल सही आंसर रहेगा, सात वर्षों तक के लिए। कितने वर्षों के लिए? सात वर्षों तक के लिए किसान अपनी जमीन को यहाँ पर भुगत बंधा में दे सकता है। तो ऑप्शन नंबर बी इज बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, भुगत बंधा मीन्स कि यहाँ पर जो है वो आ, किसान जो होते हैं वो अपनी भूमि जो है वो आ, किसी अन्य को, जिनके पास भूमि नहीं है तो उनको खेती करने के लिए दे दिए देते हैं और उसका जो है वो जिसमें जो भी फसल उत्पादन होता है वो उसका बंटवारा कर लेते हैं। ठीक है, आधा आधा या फिर शेयर में जितना भी यहाँ पर उनके बीच समझौता होता है, तो यही यहाँ पर भुगत बंधा है जिसमें कि यहाँ पर सात वर्ष तक के लिए वो दे सकते हैं। चलिए अगले प्रश्न की ओर चलते हैं और अगला प्रश्न है यहाँ पर, आदिवासी विरासत में, ठीक है, आदिवासी विरासत में जमीन को अपने बेटों के बीच बराबर बराबर बांटा जाता है, परंतु बड़े बेटों को थोड़ी अधिक जमीन दी जाती है, यह क्या कहलाता है? आदिवासी विरासत में ऐसी परंपरा है कि जमीन को अपने बेटों के बीच बराबर बराबर बांटा जाता है, लेकिन जो बड़ा बेटा होता है उसको थोड़ी सी ज़्यादा अधिक जमीन जो है वो दी जाती है, यह क्या कहलाता है? तो इसका सही आंसर जो होगा यहाँ पर ऑप्शन नंबर डी इज बिल्कुल सही आंसर रहेगा। ये जो कहलाता है वो जेठांश कहलाता है। क्या कहलाता है? जेठांश कहलाता है। तो ऑप्शन नंबर डी इज बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। चलिए अगले प्रश्न की ओर चलते हैं और अगला प्रश्न है यहाँ पर, मुंडा परिवार में, ठीक है, मुंडा परिवार में जमीन जायदाद का बंटवारा पुत्र पुत्रियों के बीच किस तरह से होता है? मुंडा परिवार में जमीन जायदाद का बंटवारा पुत्र पुत्रियों के बीच किस तरह से होता है इनमें से? तो इसका सही आंसर जो होगा यहाँ पर ऑप्शन नंबर सी इज बिल्कुल सही आंसर रहेगा। जैसा कि अभी हमने बताया कि बेटे को जो है वो अधिक यहाँ पर दी जाती है, थोड़ी सी अधिक यहाँ पर ज़मीन जो है वो दी जाती है और ये जो होता है वो मुंडा परिवार में होता है। तो ऑप्शन नंबर बी इज बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। चलिए अगले प्रश्न की ओर चलते हैं और अगला प्रश्न है यहाँ पर, सीएनटी एक्ट के अनुसार फसल काटने के उपरांत भी जमींदार अपने मवेशियों को चारागाह उपलब्ध कराने हेतु उक्त खेत को दूसरे से किस तरह बचाता है? ठीक है, तो सीएनटी एक्ट में प्रावधान किया गया है कि फसल काटने के उपरांत भी जमींदार अपने मवेशियों को चारागाह उपलब्ध कराने हेतु उक्त खेत को दूसरों से किस तरह से बचाता है? तो इसका सही आंसर जो होगा यहाँ पर ऑप्शन नंबर डी इज बिल्कुल सही आंसर रहेगा, ढांचा गाड़कर उसे बचाने का प्रयास। ठीक है, इस तरह से ढांचा गाड़कर उसे बचाने का प्रयास। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर डी इज बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, तो जो आ, खेत में देखते होंगे कि इस तरह से जो है वो बनाई जाती है, आ, जो है लकड़ी की या फिर आ, और भी कुछ चीज़ों से यहाँ पर बनाई जाती है ताकि लगे कि ये आ, यहाँ पर कोई आ, इंसान खड़ा है, जानवर को ऐसा लगे और जानवर जो है वो यहाँ पर खेत पर ना आए, इसलिए ऐसा यहाँ पर किया जाता है। तो ये जो प्रयास होता है वो ढांचा गाड़कर उसे बचाने का प्रयास होता है। तो ऑप्शन नंबर डी इज बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है यहाँ पर सीएनटी एक्ट के अनुसार साझा या अर्धबटाईदारी व्यवस्था में मालिक और जोतकर के बीच फसल का बंटवारा किस रूप में होता है? ठीक है, सीएनटी एक्ट के अनुसार साझा या अर्धबटाईदारी व्यवस्था में मालिक और जोतकर के बीच फसल का बंटवारा किस रूप में होता है? तो इसका सही आंसर जो होगा यहाँ पर ऑप्शन नंबर सी इज बिल्कुल सही आंसर रहेगा, आधा आधा होता है। कितना होता है? आधा आधा होता है। जो आ, साझा या अर्धबटाईदारी व्यवस्था में मालिक और जोतकर के बीच का फसल का बंटवारा होता है। जैसा कि हमने बताया अभी कि जो भी फसल, जो भी यहाँ पर खेत है, इसमें जो भी उत्पादन होता है उसमें जो जिसका जमीन, जो जमींदार है और जो खेती कर रहा है, ठीक है, इन दोनों के बीच में फसल का जो बंटवारा होता है वो आधा आधा होता है। चलिए अगले प्रश्न की ओर चलते हैं और अगला प्रश्न है यहाँ पर, रैयत जमीन जो खुटकट्टी या नीज नहीं है वह क्या कहलाती है? ठीक है, रैयत जमीन जो खुटकट्टी या नीज प्रिविलेज नहीं है वह जमीन क्या कहलाती है? तो इसका सही आंसर जो होगा यहाँ पर ऑप्शन नंबर डी इज बिल्कुल सही आंसर रहेगा। तो ये जो कहलाती है वो राजहंस कहलाती है। क्या कहलाती है? राजहंस कहलाती है। ठीक है, ये याद रखिएगा यहाँ पर रैयत जमीन को जो खुटकट्टी या नीज नहीं है वह क्या कहलाती है? राजहंस कहलाती है। चलिए अगले प्रश्न की ओर चलते हैं और अगला प्रश्न है यहाँ पर, क्या सीएनटी एक्ट के अनुसार मुंडा खूंटकट्टी जमीन पर लगान समय पर नहीं चुकाने से जमींदारी पर मुकदमा किया जा सकता है? ये प्रश्न पूछा जा रहा है आपसे कि क्या सीएनटी एक्ट में ऐसा प्रावधान किया गया है कि मुंडा खूंटकट्टी जमीन पर लागत समय पर नहीं चुकाने से जो जमींदारी पर जो जिसका जमीन है उस पर मुकदमा किया जा सकता है? तो इसका सही आंसर जो होगा यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी इज बिल्कुल सही आंसर रहेगा, ऐसा प्रावधान नहीं किया गया है। ठीक है, जो जमींदार है उस पर केस नहीं हो सकता है। तो ऑप्शन नंबर बी इज बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। चलिए अगले प्रश्न की ओर चलते हैं और अगला प्रश्न है यहाँ पर, उरांव समाज में, ठीक है, उरांव समाज में हर बोरा या हर घड़ी वर्ष में कितने बार होता है? उरांव समाज में हर बोरा या हर घड़ी वर्ष में कितने बार होता है? तो इसका सही आंसर जो होगा यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए इज बिल्कुल सही आंसर रहेगा, एक बार होता है। कितना बार होता है? उरांव समाज में हर बोरा या फिर हर घड़ी जो है वो वर्ष में एक बार होता है। तो ऑप्शन नंबर ए इज़ बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। चलिए अगले प्रश्न की ओर चलते हैं और अगला प्रश्न है यहाँ पर, नेक्स्ट क्वेश्चन है, पालमा, बोड़ाम, कर्रा तथा पकबीरा नामक स्थान में जैन मंदिरों के अवशेष मिले हैं, यह किस नदी तट पर है? ठीक है, बालमा, बोड़ाम, कर्रा तथा पकबीरा नामक स्थान में जैन मंदिरों के अवशेष मिले हैं, यह किस नदी पर स्थित है? तो इसका सही आंसर जो होगा यहाँ पर ऑप्शन नंबर सी इज बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, कंसाई। ठीक है, किस नदी पर? कंसाई नदी पर जो है वो ये स्थित है, पालमा, बोड़ाम, कर्रा तथा पकबीरा नामक स्थान, जो कि जैन मंदिर के अवशेष यहाँ पर मिले हैं और यह जो है वो कंसाई नदी के तट पर स्थित है। ठीक है, चलिए अगले प्रश्न की ओर चलते हैं और अगला प्रश्न यहाँ पर, झारखंड के किस जिले में इंडो सिथियन काल के सिक्के प्राप्त हुए हैं? ठीक है, झारखंड के किस जिले में इंडो सिथियन काल के सिक्के प्राप्त हुए हैं? तो इसका सही आंसर जो होगा यहाँ पर ऑप्शन नंबर डी इज बिल्कुल सही आंसर रहेगा, पश्चिमी सिंहभूम में। कहाँ पर? पश्चिमी सिंहभूम में इंडो सिथियन काल के सिक्के प्राप्त हुए हैं। ठीक है, याद रखिएगा, ये CURRENT AFFAIRS में यहाँ पर जो है अक्सर ये ऐसे प्रश्न जो है वो पूछ लिए जाते हैं। अगला प्रश्न है और यहाँ पर ये आज का अंतिम प्रश्न होगा, तीसरा से छठी शताब्दी के प्राप्त कुषाण सिक्के में किस राजा का नाम अंकित है? यहाँ पर कुछ नाम दिए गए हैं राजाओं के वंश के, तो इनमें से तीसरा से छठी शताब्दी के प्राप्त कुषाण सिक्के में किस राजा का नाम अंकित है, ये आपको यहाँ पर बताना है। तो इसका सही आंसर जो होगा यहाँ पर ऑप्शन नंबर डी इज बिल्कुल सही आंसर रहेगा। तो यहाँ पर किसी का भी नहीं, ठीक है, इनमें से किसी का भी नाम जो है वो सिक्के में नाम अंकित नहीं है। तो ऑप्शन नंबर डी इज बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। दोस्तों आप लोग जो है यहाँ पर जब क्वेश्चन रीड करते हैं तो कमेंट करने की कोशिश करिए, ठीक है, इससे आपकी प्रैक्टिस होगी, क्योंकि हम लोग यहाँ पर Practice SET देख रहे हैं। तो आप कोशिश करिए कि जैसे जैसे मैं प्रश्न बोलता हूँ आप उसका आंसर किया करें, ठीक है। अगले बार से ऐसा आप जो है करें, आ, मैं स्टार्टिंग में यहाँ पर जो है वो बोल दिया करूँगा और आप यहाँ पर जो है उसका आंसर सही सही कमेंट करिएगा कमेंट बॉक्स में, ठीक है। तो दोस्तों ये थी यहाँ पर आज की ये Practice SET नंबर थ्री। उम्मीद करता हूँ कि आपको इसमें सारी जानकारी जो है वो अच्छी लगी होगी। तो वीडियो जरूर लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को आप लोग अपने दोस्तों के साथ अधिक से अधिक शेयर कर दिया करिए ताकि अन्य लोग भी यहाँ पर जुड़ सकें और झारखण्ड से संबंधित जो भी महत्वपूर्ण प्रश्न पूछे जा सकते हैं वो यहाँ पर आकर देख सकें।
यदि आप JPSC की तैयारी कर रहे हैं तो ऑनलाइन टेस्ट सीरीज़ के लिए डाउनलोड करें आज ही हमारा।